नमस्कार, आदाब, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClick का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। कृषि कानून कटाई सीजन खत्म होने के बाद हजारों किसान धरनास्थलों पर वापस आए। उत्तराखंड नौ पर्वतीय जिलों में अब तक छियालीस हजार से अधिक मरीज कुंभ से। लॉकडाउन में फंसी mumbai की आदिवासी आबादी की बदहाली में गुजर रही जिंदगी। कोरोना अपडेट, देश में चौबीस घंटों में तीन लाख उनतीस हजार नौ सौ बयालीस नए मामले, तीन हजार आठ सौ छिहत्तर मरीजों की मौत। और आखिर में गाजा पट्टी के भीतर israel के हवाई हमले में करीब चौबीस फिलिस्तीनियों की मौत। कटाई सीजन के खत्म होते ही हजारों किसान तीन कृषि कानून, एम एस पी की गारंटी और बिजली संशोधन बिल दो हज़ार बीस का विरोध करने के लिए दिल्ली की सीमाओं के धरना स्थलों में शामिल हो गए हैं। किसान संगठनों ने किसानों से दस और बारह मई के को धरने में शामिल होने का आह्वान किया था। हालांकि उम्मीद है कि किसान का एक बड़ा हिस्सा पंद्रह मई को यहां पहुंचेगा। किसान नेताओं ने लगातार यह बात कही कि ज्यादा संख्या में किसान यहां इसलिए शामिल हो रहे हैं ताकि अफवाहों और किसान आंदोलन के भविष्य को लेकर कुछ किसानों की निराशा को दूर किया जा सके। NewsClick से बात करते हुए किसान नेता बलजीत सिंह गरेवाल ने कहा कि चार महीने पहले सरकार से बातचीत खत्म होने के बाद कुछ किसान मायूस हो गए थे। उसी को दूर करने के लिए बड़ी संख्या में किसान जमा हो रहे हैं। जब उनसे कोरोना वायरस के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हमने बड़े संयम के साथ भगवा पार्टी की प्रोपेगेंडा मशीन का सामना किया है, लेकिन महामारी के समय कोई भी कदम उठाना ठीक नहीं होगा। हमने पहले भी देखा है कि कैसे मीडिया के एक वर्ग ने वायरस फैलने का जिम्मेदार अल्पसंख्यक वर्ग को बना दिया था। भाजपा की प्रोपेगेंडा मशीन, उनके चैनल इस फिराक में है कि कब हमसे कोई गलती हो और उसकी आड़ में वो अपनी सारी नाकामियां छुपा सके। हरिद्वार कुंभ के बाद उत्तराखंड में कोरोना संक्रमण के मामले बेतहाशा बढ़ रहे हैं। स्वास्थ्य सुविधाओं से वंचित राज्य के पर्वतीय जिले में भी बुरी तरह संक्रमण की चपेट में है। पर्वतीय क्षेत्र के लोगों से बातचीत से पता चलता है कि संक्रमण के मामलों की संख्या स्वास्थ्य विभाग के दर्ज आंकड़ों से कहीं ज्यादा है। बहुत से लोगों ने कोविड टेस्ट नहीं कराए, किसी अस्पताल में भर्ती नहीं हुए, लेकिन बीमार हुए और खुद ही दवाइयां खाकर इलाज किया। एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक उत्तराखंड के नौ पर्वतीय जिलों अल्मोड़ा, बागेश्वर, चमोली, चंपावत, नैनीताल, पौड़ी गढ़वाल, पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग, टिहरी और उत्तरकाशी में कोरोना संक्रमित का आंकड़ा बयालीस हजार पांच सौ इकतालीस था, जबकि राज्य में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख नौ सौ ग्यारह थी।
आठ मई दो हज़ार इक्कीस तक यह आंकड़ा अट्ठासी हजार आठ सौ पचहत्तर तक पहुंच गया और राज्य के कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर दो लाख अड़तीस हजार तीन सौ तिरासी हो गई। यानी एक साल में राज्य के पर्वतीय जिलों में जितने कोविड मरीज आए, उससे ज्यादा लोग मात्र अड़तीस दिनों में संक्रमित हुए। कोरोना संक्रमण से दर्ज मौतों का आंकड़ा भी कुंभ और उसके बाद के पहले हफ्ते में बढ़कर दोगुना हो गया। नौ पर्वतीय जिलों में चार सौ छप्पन मौतें एक साल में हुई थी। कुंभ के अड़तीस दिनों में ये बढ़कर एक हजार हो गई। एक से तीस अप्रैल तक राज्य के में कुंभ का आयोजन हुआ था। mumbai देश की आर्थिक राजधानी है, लेकिन बहुत कम लोगों को यह पता है कि mumbai में आदिवासी भी निवास करते हैं। यहाँ आदिवासियों की कुल दो सौ बाईस बस्तियां हुआ करती थी, लेकिन उनमें से अब केवल उनसठ बस्तियां ही रह गई हैं और बाकी नगर के विकास में खप गई हैं। उन उनसठ बस्तियों में सत्ताईस aarey कॉलोनी में है, नौ गौराई क्षेत्र में और बाकी संजय गांधी नेशनल पार्क इलाके में निवास करती हैं। कोविड नाइन्टीन की दूसरी मारक लहर की गिरफ्त में आने के बाद mumbai में चौदह अप्रैल से ही लॉकडाउन लगा दिया गया है। इसका mumbai में हाशिए पर रहने वाले लोगों की रोजी रोटी पर जबरदस्त दुष्प्रभाव पड़ा है। अनुमान है कि दस हजार आदिवासी आबादी इसकी बुरी तरह से शिकार हुए हैं। प्रकाश भोईर mumbai नगरपालिका के जल विभाग में काम करते हैं। वह भी केतकी पदा की aarey कॉलोनी में रहते हैं। चूंकि वे सरकारी सेवक हैं, इसलिए वित्तीय विपदा से फिलहाल बच गए हैं, लेकिन उनके भाई और बहन इस आपदा का रोजाना सामना कर रहे हैं। स्थिति इतनी बुरी है कि लोग विहार झील में मछली मारकर किसी तरह अपने आप को जिंदा रखे हुए हैं। कुछ लोगों ने तो जंगल में सब्जियां उगा रखी हैं। वे सुबह के समय इसे जंगल के किनारे बेच देते हैं, लेकिन और लोगों के पास तो यह भी विकल्प नहीं है। इस लॉकडाउन ने बहुत सारे लोगों से उनके काम धंधे छीन लिए हैं। प्रकाश भोईर कहते हैं, आदिवासी परिवारों की महिलाओं घरों में चौका बर्तन का काम करती थी, लेकिन जब से लॉकडाउन लगा है और कोरोना वायरस की दूसरी लहर आई है, बहुत कम सोसाइटियां इन महिलाओं को अपने यहाँ काम करने आने की छूट दी है। इससे बहुत सारी महिलाओं से उनका काम छूट गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार यानी ग्यारह मई के जा, को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले चौबीस घंटों में कोरोना के तीन लाख उनतीस हजार नौ सौ बयालीस नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में तीन हजार आठ सौ छिहत्तर मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित तीन लाख छप्पन हजार बयासी मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में तीस हजार सोलह मामले कम हुए हैं।
देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ उनतीस लाख बानवे हजार पांच सौ सत्रह हो गई है, जिनमें से अब तक दो करोड़ उनचास हजार नौ सौ बानवे लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। देश में कोरोना से पीड़ित बयासी दशमलव सात पांच फीसदी यानी एक करोड़ नब्बे लाख सत्ताईस हजार तीन सौ चार मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या सैंतीस लाख पंद्रह हजार दो सौ इक्कीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की सत्रह करोड़ सत्ताईस लाख दस हजार छाछठ डोज दी जा चुकी है, जिनमें से पच्चीस लाख तीन हजार सात सौ छप्पन वैक्सीन की डोज पिछले चौबीस घंटों में दी गई है। आई सी एम आर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार कोरोना के तीस करोड़ छप्पन लाख एक सौ सत्तासी सैंपलों की जांच की जा चुकी है, जिनमें से अठारह लाख पचास हजार एक सौ दस सैंपलों की जांच पिछले चौबीस घंटों में दी गई है। और आखिर में हम बात करेंगे, फिलिस्तीन के स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि घिरे गाजा पट्टी के भीतर अलग अलग स्थानों पर israel हवाई हमलों में बच्चों सहित कम से कम चौबीस फिलिस्तीनी मारे गए। israel द्वारा सोमवार रात यानी दस मई और मंगलवार यानी ग्यारह मई को तड़के नागरिकों को निशाना बनाते हुए ये हम, हवाई हमले किए गए, जिससे घनी आबादी वाले क्षेत्र में कई घरों और नागरिक प्रतिष्ठानों को नष्ट कर दिया गया। israel का कहना है कि गाजा के भीतर इन हवाई हमले ज्यादातर हमास और इस्लामिक जिहाद के सैन्य प्रतिष्ठानों पर दागे गए थे और उनके द्वारा israel शहरों की सीमा तक दागे गए रॉकेटों में के प्रतिक्रिया में थे। israel ने दावा किया कि उसने गाजा के अंदर कम से कम एक सौ तीस रॉकेट दागे। हमास ने अल अक्सा मस्जिद में अपनी हिंसा को रोकने और वहां से अपनी सेना को हटाने के लिए israel को अल्टीमेटम दिया था। सोमवार को सैकड़ों israel सुरक्षा बलों ने पिछले कुछ दिनों में दूसरी बार al Aqsa mosque पर हमला किया था। इसने स्टन ग्रेनेड, आंसू गैस और रबर बुलेट दागे थे, जिससे तीन सौ से अधिक फिलिस्तीनी घायल हो गए और कई अन्य को गिरफ्तार किया गया। शुक्रवार सात मई को इसी तरह के israel हमले के बाद बेदखली का सामना कर रहे पूर्वी यरूशलेम में शेख जर्राह के निवासियों के एक साथ एकजुटता दिखाते हुए हजारों फिलिस्तीनी al Aqsa mosque परिसर में इकट्ठा रहे। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।